नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC mukhya sevika bharti में आज हाई कोर्ट में सुनवाई नहीं हो सकी है। केस टेकअप होने के बाद अगर सुनवाई नहीं होती है तो उसमें सीधे सीधे नेक्स्ट डेट लग जाती है। आज की सुनवाई का कोर्ट ऑर्डर भी डिलीवर हो चुका है और काउंटर एफिडेविट और रिजॉइंडर ये केस स्टेटस में अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। यहाँ पर एक सवाल आप सभी का है कि क्या डीबी के लिए रिजल्ट आ सकता है या फिर क्या संशोधित आंसर की आ सकती है। ये तेरह दिसंबर वाला कोर्ट ऑर्डर है। अगर इसमें आप लास्ट पैरा देखेंगे तो इसमें यही बोला गया था कि रिस्पोंडेंट नंबर फोर यानी UPSSSC आयोग shall not be declaring results in respect of the selection held for post of mukhya sevika। तो इसमें कहीं पर ऐसा नहीं बोला गया था कि फाइनल रिजल्ट या फिर डीबी के लिए रिजल्ट। तो यहाँ पर सीधे सीधे बस ये बोला गया था कि आप कोई भी रिजल्ट्स यहाँ पर डिक्लेयर नहीं कर सकते हैं। अब इसमें चाहे डीबी रिजल्ट हो चाहे फाइनल रिजल्ट हो, इसमें सभी रिजल्ट आ जाएंगे। डीबी का रिजल्ट भी डिक्लेयर नहीं किया जा सकता है। आप लोग कह रहे थे नहीं डीबी के लिए रिजल्ट आ सकता है, संशोधित आंसर की आ सकती है, संशोधित आंसर की, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं लिखा है कि नेक्स्ट प्रोसेस आप नहीं कर सकते हैं। डीबी के लिए भी रिजल्ट आ सकता है, लेकिन ये चीज़ें कोर्ट से क्लियर करनी होंगी आयोग को। जैसे आज की डेट लगी थी तो वहाँ पर ये बोला जा सकता था कि हम आगे की प्रोसेस कराना चाहते हैं डीबी तक की, फाइनल रिजल्ट हम नहीं देंगे, तो ये चीज़ें हो सकता था। लेकिन जब ये आयोग चाहेंगे या फिर शासन स्तर से विभाग चाहेंगे तभी हो पाएगा कि हम डीबी के लिए रिजल्ट देना चाहते हैं, डीबी कराने में भी टाइम लगेगा, तब तक कोर्ट केस आ जाएगा फाइनल डिसीजन। तो इस तरह से रीजन बता करके बिल्कुल सब चीज़, सारी चीज़ें पॉसिबल हो सकती है, लेकिन जब वहाँ पर शासन या आयोग या आईसीडीएस विभाग चाहेंगे तभी होती हैं। फिलहाल में कोर्ट ऑर्डर के अनुसार रिजल्ट डिक्लेयर करने पर रोक है, ना तो यहाँ पर डीबी के लिए रिजल्ट या फिर फाइनल रिजल्ट ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। आप देखेंगे इसके पहले जो काउंटर एफिडेविट लगा था सरकारी वकील के माध्यम से या फिर जो याची पक्ष है पिटिशनर है उनकी तरफ से रिजॉइंडर लगा था, ये सारी चीज़ें स्टेटस में अपडेट होती रहती हैं। बट आप देखेंगे इस बार वाला अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। इवन कोर्ट ऑर्डर में मेंशन होकर के आ गया था कि एफिडेविट आ चुका है, बट रिजॉइंडर की कोई भी अभी तक अपडेट नहीं मिल सकी है। हालांकि जैसा हमें पता चला था, हमने आप सभी को बताया भी था कि रिजॉइंडर आ चुका है, तो केस स्टेटस में भी उम्मीद है कि एक से दो दिन में अपडेट हो जाएगा। ये आज की सुनवाई का कोर्ट ऑर्डर है। इसके पहले देखेंगे तो बेंच में भी बदलाव हो गया है। बेंच में बार बार बदलाव होने से भी दिक्कत होती है, किसी एक बेंच में ही मैटर लगता रहे तो सुनवाई हो जाती है अच्छे से, बार बार बदलाव होने से भी प्रॉब्लम होती है। तो इस बार बेंच में बदलाव हो गया था। आप यहाँ पे नाम पढ़ सकते हैं। अभी जो हम लोग कोर्ट ऑर्डर देख रहे थे उसमें दूसरे जज साहब थे, यहाँ पर दूसरे जज साहब हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे as prayed list this case on 18 January 2024।
केस टेकअप हुआ है बट सुनवाई नहीं हो सकी है। कई बार क्या होता है कि अधिवक्ता उपस्थित नहीं होते या फिर कई बार थोड़ा समय और मांग लिया जाता है जवाब आदि लगाने के लिए, तो उस वजह से भी नेक्स्ट डेट लग जाती है। अभी हम लोग जो तेरह दिसंबर वाला कोर्ट ऑर्डर पढ़ रहे थे उसमें पैराग्राफ फाइव में इंटरिम रिलीफ दिया गया था, याची पक्ष को अंतरिम राहत दिया गया था, जिसमें ये बोला गया है कि आप आयोग के लिए कि आप रिजल्ट डिक्लेयर नहीं कर सकते हैं। तो फिलहाल में उस ऑर्डर को यहाँ पर भी एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी कि अब 18 जनवरी तक आप रिजल्ट डिक्लेयर नहीं कर सकते हैं UPSSSC आयोग। ये आज का कोर्ट ऑर्डर है पाँच एक दो हज़ार चौबीस का। संशोधित आंसर की आयोग की तरफ से दी जा सकती है और संशोधित आंसर की में पाँच से सात प्रश्नों पर एग्जैक्टली आज चीज़ें आपको नहीं बताई जा सकती हैं। पाँच से सात प्रश्नों में बदलाव होना है या बदलाव होने की उम्मीद रहेगी। अब इसमें फुल मार्क्स या कोई क्वेश्चन में बदलाव, कोई किसी क्वेश्चन के ऑप्शन में बदलाव हो सकता है कि ये सारी चीज़ें बहुत पहले भी हमने आप सभी को बताया था कि इस तरह की ज़्यादा से ज़्यादा आपको फुल मार्क्स मिलने की ही उम्मीद रहेगी और संशोधित आंसर की आयोग दे सकते हैं, लेकिन जब आना होगा कुछ जानकारी मिलेगी तो आप सभी को बता देंगे। ये दोनों शिफ्टों का मिला करके है पाँच से सात प्रश्नों में बदलाव, और सपोज that यहाँ पर टोटल पाँच फुल मार्क्स मिल गए, या ऐसे मान लीजिए फर्स्ट शिफ्ट में तीन फुल मार्क्स मिल गए सपोज that, तो ऑब्वियस सी बात होगी सेकेंड शिफ्ट में मान लीजिए दो फुल मार्क्स मिल गए, या फिर सेकंड में तीन फर्स्ट में दो फुल मार्क्स मिल गए सपोज that, तो उस स्थिति में ढाई से तीन नंबर कट ऑफ बढ़ जाएगी। जितनी कट ऑफ हमने आप सभी को एक्सपेक्टेड बता रखा है उसमें ढाई तीन नंबर कट ऑफ फिर बढ़ जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन के किसी ऑप्शन में बदलाव होने की वजह से बहुत सारे लोगों के नंबर घट भी जाते हैं, बट फुल मार्क्स मिलने पर किसी के नंबर घटते नहीं हैं, हाँ बढ़ते ज़रूर हैं, और ज़्यादातर अभ्यर्थियों के नंबर बढ़ते हैं क्योंकि अटेम्प्ट न किया हो या फिर गलत हो प्रश्न, दोनों ही स्थितियों में नंबर बढ़ते हैं। केवल एक स्थिति में नंबर नहीं बढ़ता है जब हमारे प्रश्न पहले से सही होते हैं, और इसी वजह से ज़्यादातर अभ्यर्थियों के नंबर बढ़ते हैं। तो जितने फुल मार्क्स मिलते हैं लगभग उसी के रेशियो में कट ऑफ भी बढ़ जाती है। अब इसमें केवल उन अभ्यर्थियों का नुकसान हो जाता है जिनके एक भी नंबर न बढ़ पाए, यानी जितने फुल मार्क्स मिले हमारे वो क्वेश्चन पहले से सही हो तो उन अभ्यर्थियों को नुकसान हो जाता है। अब यहीं पर किस्मत वाली चीज़ें होती हैं। लेखपाल भर्ती में ये सारी चीज़ें हम लोग देख चुके हैं कि पॉइंट टू फाइव नंबर से सिलेक्शन नहीं हो पाया ऑप्शन में बदलाव होने की वजह से, या फिर फुल मार्क्स का फ़ायदा नहीं मिला। सोचिए पॉइंट टू फाइव नंबर से भी सैकड़ों अभ्यर्थियों का सिलेक्शन नहीं हो सका, जबकि उनके नंबर पहले अच्छे थे। तो ये कुल मिलाकर के अपडेट थी। बाकी आगे की कोई भी जानकारी मिलेगी आप सभी को सबसे पहले बताने का प्रयास करेंगे। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक करके शेयर कर दीजिएगा, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ग्रुप है आप सभी के लिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट में भी पिन करके दिया रहता है, तो आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद।